हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो हिस्ट्री सब्जेक्ट है हमारा, उसके नोट्स हम कैसे बना सकते हैं। अगर आप Class 10th के हो या आप Class 11th के हो या Class 12th के हो, तीनों के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, आप सभी को बहुत ध्यान से देखना है। देखिए, मैंने एक बच्चे का कमेंट पढ़ा था, उस कमेंट में उन्होंने ये लिखा था कि मैं नोट्स बनाता हूँ तो मुझे चार-चार घंटे लग जाते हैं एक चैप्टर के नोट्स बनाने में, और काफ़ी ज़्यादा मतलब वो बड़े नोट्स बन जाते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी टाइम जो है वो वेस्ट होता है। तो नोट्स बनाने का एक बेहतर तरीका क्या हो सकता है, किसी बच्चे ने मुझसे कमेंट में पूछा था। और मैं ये मान के चल रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे अगर नोट्स बनाने बैठते होंगे तो उनके साथ भी ये प्रॉब्लम ज़रूर आती होगी। तो इस वीडियो को देखोगे आप तो मैं आपको एक सही तरीका बताऊँगा जिसमें आप नोट्स अच्छे बना भी सकते हो और आपका टाइम जो है वो कम लगेगा। ठीक है, तो वीडियो को आपको बहुत ही ध्यान से देखना है। कुछ भी अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ मिसिंग है या नहीं समझ में आई तो आप मुझे कमेंट कर देना इस वीडियो के नीचे, मैं आपको, अ, रिप्लाई करने का पूरा प्रयास करूंगा। देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं एक कॉमन मिस्टेक की, जो ज़्यादातर स्टूडेंट जो होते हैं जब वो नोट्स बनाने बैठते हैं तो उनसे एक गलती होती है। वो गलती क्या है कि वो नोट्स जब बनाने बैठते हैं तो काफ़ी लॉन्ग लिख देते हैं, मतलब बड़े-बड़े नोट्स बन जाते हैं। ग-, यहाँ पे दिक्कत एक ये है कि क्या करेंगे वो बच्चे, NCERT की किताब लेते हैं, उसमें से टॉपिक को पढ़ते हैं और उसको हूबहू नोट्स बनाने के चक्कर में सेम जो NCERT में दिया हुआ है उसे लिख देते हैं अपनी, अ, नोटबुक में या जहाँ पे भी वो नोट्स बना रहे हैं। तो वो शॉर्ट नोट्स ना होकर लॉन्ग हो जाते हैं। और क्या होता है, आपको पता है कि कुछ स्टोरी टाइप की लिखी होती है तो उस स्टोरी को ही वो पूरा उतार देते हैं। वो कितनी भी कोशिश करें स्टूडेंट की छोटे नोट्स बने, अ, टू द पॉइंट बने, लेकिन वो नहीं हो पाता है। ये गलतियां कर देते हैं और इसकी वजह से क्या होता है, काफ़ी टाइम वेस्ट हो जाता है। अब मान लो कि जो चीज़ आप NCERT से लगभग लगभग वैसा का वैसा अपने नोट्स में उतार रहे हो तो उसका फ़ायदा क्या है, क्योंकि वो चीज़ें तो NCERT में पहले से लिखी हुई है। इससे अच्छा तो आप उसको अंडरलाइन कर लेते जो आपको मेन लगता, आपका टाइम बचता। आप NCERT को दो बार चार बार जितने, अ, समय में आप नो उसको लिख रहे हो उतनी बार में तो आप पाँच बार बुक को पढ़ लेते तो वहाँ पे तुम्हारा टाइम बचता। तो ये गलती नहीं करनी है कि बड़े-बड़े नोट्स नहीं बनाने कभी भी, ठीक है, इससे टाइम वेस्ट होगा और कोई बड़ा बेनिफिट आपको मिलने वाला नहीं है। एक और मिस्टेक कर देते हैं बच्चे कि वो प्रॉपर एक रजिस्टर या नोट नोटबुक जो होती है उसको मेंटेन नहीं करते। कई बार क्या करते हैं कुछ बच्चे, जैसे मान लो उनके पास कोई रजिस्टर है, कोई कॉपी है, कोई बुक है, उसके पीछे दस बारह पेज खाली हैं तो वहाँ पे वो एक यूनिट के नोट्स लिख देंगे, ठीक है। फिर किसी दूसरी रजिस्टर में यूनिट टू अगला जो चैप्टर है उसके नोट्स लिख देंगे, कुछ पेज पड़े हुए हैं, अ, खाली उस पर लिखना शुरू कर देते हैं। यानी कि उनके जो नोट्स होते हैं वो एक जगह पे अरेंज नहीं होते, एक जगह पे कंपाइल नहीं होते। ये बहुत बड़ी दिक्कत है। इसमें समस्या क्या है, जब मान लो आप इधर उधर अगर नोट्स को लिखोगे, बनाओगे, तो बाद में आपके साथ समस्या ये होएगी कि कल को आप ढूंढोगे तो आपको मिलेगा नहीं, आपको दस जगह आप लिख रहे हो तो दस जगह ढूंढना पड़ेगा, तो ऐसी गलती भी नहीं करना है। एक प्रॉपर एक रजिस्टर बनाना है, बेशक से आप रफ रजिस्टर बना लो उसमें कोई दिक्कत नहीं, पर एक रजिस्टर होना चाहिए आपका सेपरेट, बिल्कुल अलग, जिसमें आप उस सब्जेक्ट के नोट्स बना सकते हो। और यूनिट वन से लेके यानी चैप्टर वन से लेके चैप्टर जो आपका एंड है वहाँ तक के नोट्स आपकी एक ही रजिस्टर के अंदर मिल जाएंगे आपको, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है, ठीक है। ये मिस्टेक आपको नहीं करनी कि बहुत ज़्यादा बड़े नोट्स नहीं बनाने और उसको अलग-अलग जगह पे नहीं बनाना, एक सिंपल से एक रजिस्टर को लेके उसमें बना सकते हो। अब बात करते हैं कि जो अच्छे नोट्स हैं वो उसकी क्या विशेषता है, कैसे होने चाहिए। तो नोट्स आपके जितने शॉर्ट हो सकते हैं, ठीक है, जितने संक्षिप्त हो सकते हैं उतने शॉर्ट आपके नोट्स होने चाहिए। कभी भी उसमें आपको बड़ी-बड़ी कहानियाँ लॉन्ग नहीं लिखना है, क्योंकि कहानियाँ जो है वो आपको दिमाग में बिठानी है, पॉइंट जो है वो आपको अपने नोट्स में लिखने हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, आपके नोट्स जो है वो टू द पॉइंट होने चाहिए, बिल्कुल जो मतलब टू द पॉइंट हो, उसमें ज़्यादा स्टोरी वगैरह ना हो। तीसरी चीज़ क्या है कि आपके नोट्स जो हैं वो दुनिया को समझ आए ना आए, लेकिन आपको समझ में आने चाहिए, ठीक है। आप खुद खुद के लिए बना रहे हो नोट्स, तो आपको समझने में कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर आप किसी और पर्सन को वो नोट्स दे दो, वो उसे पढ़े तो हो सकता है उसे समझ में ना आए, कोई दिक्कत नहीं, दूसरे से आपको कोई मतलब नहीं, आप खुद के लिए बना रहे हो तो आपको वो नोट्स समझ में आने चाहिए, ठीक है। इस तरीके के सोर्स नोट्स आपके बनने चाहिए। अब यहाँ पे देखो notes banane ka sahi tarika क्या हो सकता है, कौन सा हम तरीका अपनाएं जिससे कि हमारे नोट्स जो हैं वो अच्छे बने और सही बने, जिससे हमारा टाइम भी कम लगे, नोट्स भी अच्छे हों और उसको पढ़ के अगर हम एग्जाम में जाएं तो हमारे मार्क्स भी अच्छे आएँ। और बहुत सारे बच्चे देखो, कई सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको आदत नहीं होती नोट्स बनाने की, पर कुछ आदत, कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनकी आदत होती है नोट्स लिखने की। तो ध्यान रखिए, नोट्स अगर आप बनाओगे खुद के तो उसकी आपकी स्किल डेवलपमेंट होगी उससे, और आप बेहतर लिखने वाले बन सकते हो और बेहतर एनालाइज कर पाओगे, अपने पेपर में मार्क्स भी अच्छे ला पाओगे, ठीक है। तभी आप 95, 98, 100 तक पहुंच पाओगे अगर आप खुद से ये चीज़ें कर पाते हो तो। चलिए देखते हैं। आप यहाँ पे एक क्वेश्चन कई सारे बच्चे पूछते हैं कि सर वीडियो देखकर नोट्स बनाएं या फिर बुक पढ़ें, पहले क्या करें, पहले वीडियो देखें या पहले बुक पढ़ें। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको वीडियो देखनी है। वीडियो क्यों देखनी है मैं आपको बता देता हूँ। कई बार क्या होता है, हम बुक पढ़ने बैठ जाते हैं, चैप्टर मान लो हमने चैप्टर वन खोला अपनी NCERT बुक में और हम हमने पढ़ना शुरू कर दिया। मान लो आपने पहला पेज पढ़ा, पहले पेज में आपको सब कुछ समझ में आया, ठीक है। आपने दूसरा पेज पढ़ा, वहाँ पे भी आपको सब कुछ समझ में आ गया अपने आप से, तो ठीक है। मान लो आपने तीसरे पेज पे पहुंचे और वहाँ पे आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई, आप वहाँ पे अटक जाओगे, फिर वहाँ से आपका टाइम वेस्ट होना शुरू हो जाता है। लेकिन अगर आप वीडियो को देख लेते हो तो वहाँ पे आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझाइए तो आप समझते चलोगे। पूरा का पूरा चैप्टर अगर आप वीडियो में देख लेते हो तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि चैप्टर की थीम क्या है, चैप्टर में टॉपिक कौन से हैं, चैप्टर में इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन से हैं, क्योंकि साथ में आपको वीडियो में ये भी बताया जाता है कि ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन आपके पेपर में आते रहते हैं। तो आपको पता लग जाएगा कि चैप्टर की थीम क्या है, क्या टॉपिक है, किन चीज़ों पर डिस्कशन है, आपको उसका एक्सप्लेनेशन पता लग जाएगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक पता लग जाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पता लग जाएंगे, ये सब कुछ आपको पहले से पता लग जाएगा और आपको काफ़ी नॉलेज हो जाएगी। इसके बाद अगर आप बुक में आते हैं तो आपको बुक जो है आप अटकोगे नहीं, आप पहला पेज पढ़ो या आखिरी का पेज पढ़ो, सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। क्यों? क्योंकि आपने पहले ही उसका एक्सप्लेनेशन देख रखा है। तो यहाँ पे ये चीज़ें भी ध्यान रखनी है। और PLAYLIST जो है हमने बना रखी है। मैं आपको PLAYLIST का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप सारे चैप्टर देख सकते हो जो आपके सिलेबस में है। एक चैप्टर आई थिंक नहीं बना हुआ है, वो मैं इस सैटरडे संडे को वो कवर करा दूंगा, आपका पूरा ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको बनाना है। और एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखें, नोट्स लिखते समय देखो नोट्स बनाओगे तो आपको फ़ायदा होगा, नोट्स एकदम शॉर्ट होने चाहिए, बिल्कुल शॉर्ट होने चाहिए, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको केवल ये बता रहा हूँ कि नोट्स में क्या कमियाँ नहीं होनी चाहिए, किस तरीके से बनाना है, प्रॉपर एक रजिस्टर मेंटेन करना है। अगर आप चाहते हो कि मैं आपको कोई एग्जाम्पल दिखाऊं कि किसी टॉपिक के मैं आपको नोट्स बना के दिखा दूं या फिर एग्जाम्पल दो चार दिखा दूं जिससे आपको थोड़ा और अंदाज़ा हो जाए, तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, ठीक है। ये मैंने किसी बच्चे की कमेंट को देखकर ये वीडियो बनाई है। अगर आपको लग रहा है कि अभी भी आपको नोट्स बनाने में दिक्कत आ रही है तो आप मुझे बताइए, मैं आपके सामने कम से कम चार से पांच टॉपिक ऐसे लेकर आऊँगा जिसमें मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट में नोट्स बना के खुद दिखा दूंगा। तो आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि नोट्स को हमें बनाना कैसे है, क्या गलतियां नहीं करनी, वो इस वीडियो से आप सीख गए हो कि आपको बहुत ज़्यादा लॉन्ग नोट्स नहीं लिखने, पूरा का पूरा मतलब किताब नहीं टेप देनी है, पहले आपको वीडियो को दे, देखना है, समझना है, फिर NCERT पढ़नी है, उसके बाद आपको नोट्स बनाने हैं। नोट्स आपके टू द पॉइंट होने चाहिए, शॉर्ट होने चाहिए, आपकी समझ में आने चाहिए क्योंकि वो आपके नोट्स हैं। ये चीज़ें आपको करनी है, ठीक है। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।